OJT या On Job Training, हो सकता है आपने इसका नाम सुना हो पर पता नहीं ये OJT होती क्या है। जब आप किसी वर्क प्लेस पर जाकर खुद काम करते करते सीखते हैं उसको बोलते हैं On Job Training या OJT. इसको इंडस्ट्री में internship भी बोलते हैं। स्कूल, कॉलेज या किसी भी इंस्टीट्यूट में जो भी आप पढ़ते हैं उसकी अपनी कुछ लिमिटेशंस होती हैं। एक कंपनी में रहकर किसी काम को खुद करके हम ज्यादा बेहतर तरीके से सीख पाते हैं। internship या OJT में हम टेक्निकल स्किल्स तो सीखते ही सीखते हैं, जैसे वेबसाइट बनाना, automobile repairing, sales, marketing, accounting, designing, जिनमें हम अपना career बना सकते हैं। साथ-साथ हम इंटरपर्सनल स्किल्स को भी बेहतर बनाते हैं, जैसे प्रोफेशनल कम्युनिकेशन, जो एक प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में रहकर ही आता है। एक बेहतर ड्रेसिंग सेंस, हमारी पंक्चुअलिटी जो हम किसी प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में रहकर ही सीख पाते हैं, patience level, negotiation skills, responsibility, इसके अलावा टीम वर्क और साथ-साथ वर्कलोड और स्ट्रेस मैनेजमेंट, और इससे ज्यादा बहुत सारी स्किल्स होती हैं जो हम एक प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में रहते हैं जब वहां पर, तब हम सीख पाते हैं। ये सब लाइफ में पर्सनल और प्रोफेशनल growth दोनों के लिए बहुत बहुत जरूरी है। OJT से हमें एक्सपीरियंस तो मिलता ही है जो हमें जॉब के लिए अप्लाई करने में और आगे चलकर जॉब को अच्छे से करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट डिटेल्ड वीडियो में हम जानेंगे OJT के बहुत सारे एडवांटेजेस, OJT की टाइमिंग और ड्यूरेशन, OJT कैसे और कहां से कर सकते हैं और OJT कहां से नहीं करनी चाहिए। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए। अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। Thank you very much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।